कि अतर चुकों हूं इस अनने आज ऑ सिर्फ से मिन दियारे टियार करें आज की जोम प्यसक्ड पर घड़ाने वारले वह किस टाइप से चयार कर रहे हैं वह यह वालेปर यह पहले इससे पिछली लिक्षर में जो मैं पैटरन बनाया था वो कौन सा पैटरन तेयार किया था यह मेरा पिछलो लेक्षर देख सकतो पैटरन यानि कि टू के नाम से मिल जाएगा विद वाइल लूप से तो यह उसके अंदर उसके अंदर मैंने कोड समझाया हुआ आज हमारी जो पैटरन तेयार होगी वो किस टाइप से पैटरन तेयार करने है आज जो हम पैटरन तेयार करेंगे वाइल लूप से वह यह वाली पैटरन करेंगे तो यह जो पैटरन साती है अधिक तर यूज का होती है इसको हम बनाते है एक तरह सा नास्टर लूप के अंदर अभी तक हमने इसके वल सिंगल वाइल लूप किया है अब अब तक हमने वाइल लूप किया है अब एक लूप होता है नस्टर लूप और नस्टर लूप में आपको बता चुका हूँ जब लूप के अंदर लूप लग जाता है तो उसका हम नस्टर लूप केते हैं और इस सही हम यह पैटन तियार करेंगे क्या होता है जो आउटर लूप होता है वो रो के लिए लगता है और जो इनर लूप लगता है वो कॉलम के लिए लगता है तो आइए सबसे पहले इसको कोड तियार करते हैं इसको कोड किस तरह से बनेगा तो सबसे पहले आपको क्या करना वो 5 print करनी है, फिर 4 print करनी है, फिर 3 print करना है, फिर 2 print करना है, फिर इसके बाद मुझे 1 print करना है, यह मेरी पहली row complete हो चुकी है, और इस row के अंदर कितने column अग आप देख रहे हैं, 1, 2, 3, 4, 5, फिर इसके बाद second row, यह पहली row होगी, अब दूजरी row complete होगी है, column कौन से है पह फाइब कॉलम भी पाँच होगी अब प्रिंट के जोन है लेकिन 5 4 3 2 1 तो देखिए कि इसको कोड के से त्यार करते हैं मैं इसको कोड त्यार करता हूँ अभी सब्लाइम में इसको पहले मैं सेव कर लेता हूँ इस कोर को जीसे में सिंटक्स रिगए रहीं सही दिदीकते रहा है उसका पाईफं कोड यहाँ पियार कर देता हूँ यहां पर एक मैं तयार कर देता हूँ पैटैर्ण नाम से पैटर्न नाम से एक फॉल्डर तयार का देता हूं पैठर्न और यहां पे ले लेता हूं मैं example1.c तो देखेगा सबसे पहले तो मैं वही हैडर फाइल लगाता हूं थोड़ा इसके बाद में आपको दो वेरेबल चाहिए एक रो के लिए और एक कॉलम के लिए मैंने क्या कर दिया अब मुझे सबसे पहले दीखेगा मेरा पैटर्न इस्ट्रक्चर क्या है पहले जो मुझे प्रिंट करना है 5, 4, 3, 2, 1 इस तरह से प्रिंट करना है तो यह कि से प्रिंट करेंगी तो सबसे पहले मैं क्या करता हूं इसके अंदर R की value 1 n ले लेता हूँ यानि की row की value 1 क्योंकि row तो इक रिमाइट में चलाना है उसके बाद मैं यहाँ पर while लोगा और उस while के अंदर मैं कहता हूँ R less than equals to R की value अमारी 5 तक चलना जोगी क्यों? क्योंकि आप देखेगा column हमारी total कितने 1, 2, 3, 4 और यहाँ पर 5 ठीक है? तो column हमें पूरे 5 तक चाहिए body उसके बाद आप देख रहेंगी कि value खहां से print हो रहा है value आपका 5 से print हो रहा है तो यानि की column यह ही आओगे पहले 5 प्रिंट होगा फिर 4 प्रिंट होगा फिर 3 प्रिंट होगा फिर 2 प्रिंट होगा फिर उसके बाद 1 प्रिंट होगा तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा? यहाँ पर C equals to मैंने 5 कर दिया यानि की C की value यहाँ होगे आपकी 5 उसके बाद मैं कहना while C कहां तक चले? C greater than equals to 1 आप देखेगा है यहाँ पर जो मैंने condition लगा रहा है कि यहाँ पास से लगाके यह हमारा कहां तक चलेगी? 1 तक चलेगा तो पास से body उसके बाद मैं क्या कर दो हूँ? यहाँ पर print यहाँ पर मैं किस को कर दूँँ? परसन D लगाके यहाँ पर मैं कॉमा लगाके C को print कर दूँँ उसके बाद उसमें आप देखेगा C की value कितनी 5 है 5 बड़ा 1 से ठीक है condition true होगी अब condition true होने के बाद में उसने क्या करा? अगली value क्या आई? 4 तो 4 कब आएगा? 4 जब आएगा जब आप इसकी value में एक minus कर देए C में से minus 1 कर दिया उसकी बाद यह सब value प्रिंट करने के बाद में अब मुझे क्या करना है? आर की value मुझे plus करने क्योंकि मुझे आगला loop चलाना एक और यानि के outer loop चलाना है इसको में लिख देता हूँ यहाँ पर comment section में कर देता हूँ यह मेरा वाला जो loop है यह कलाएगा मेरा outer loop ठीक है? यह किसली है? यह मेरा inner loop है यह मैंने इसके अंदर comment section डाल दिया ओकी? इसको document section भी बोलते हैं परे से उसके बाद मुझे क्या करना next line में आ जाना next line में आने के लिए मैं क्या क्या कर दिया? slation कर दिया क्यों? slation किसली करा? आप देखेगा जब यह पूरे पांस से लगा के एक तक आ जाएगा तो अगली value next line में प्रिंट और यह पांस से ही तो अब यह किस तरह से चलेगा? पहला मैं इसको एक बार compile करके एक बार चेक कर लेते हैं कि हमारा output ठीक है या नहीं है? यह आपको कहां मिलेगा आप देखेगा यहां पर sorry spelling गलत होगी pattern यहां पर आप देख सकते है location c drive c drive के अंदर यहां पर क्या है code है code के अंदर pattern है इसको compile करने के लिए मैं एक gcc compiler download किया हुआ है install किया वैस example 1.c मेरे code का जो actions है वो .c क्यूंकि c का code है enter कर देखें तो अभी देखें इसके अंदर code के अंदर error आ चुकी है वो क्या कर रहा implicit जो देदा यह रहा print off की spelling यहां पर गलत है तब कि वो क्या होता है print off होता है यह मुझा python की थोड़ी सी आदत पुड़ यह python में देखतर क्या होता है print चलता है तो इसमें print off होता है तो इ तो मैं compile successful हो चुक है अब इसको execute करता हूं code को तो a press करके enter कर देंगे तो देखेंगा output आपका बिल्कुल सहीं यह आ चुक है अब यह code काम कैसे कर रहा है इस code को मैं explain करता हूं आपको यह code किस तरह से काम कर रहा है देखेंगा आर की value क्या है यहां पर आर की value आपकी one है अब यह जैसे one हुआ तो यह चला के से इसको पर आर की value one होगी है फिसने चेक करा आर छोटा है पहां से आर की exact value क्या है यह one आगी के condition true है और आपको पता है कि iterations के अंदर कोई भी आपका control instructions होता है उसके अंदर वह non zero value education करता है non zero यानि कि always हमें से true value को execute करेगा तो condition यहां पर true है तो while loop क्या करें execute होगा तो वह c की value कहां से चलाएगा 5 से चलाएगा ठीक है अब यहां पर आया उसने पांच बड़ा है एक से condition true होई false condition यहां पर true होगी तो c की value originally क्या प्रिंट हो यहां पर देखेगा पांच प्रिंट हो चुका है उसने इसके बाद c में से minus कर दे कितना हो गया 3 तीन बड़ा है एक से ठीक है तो उसने देखे क्या प्रिंट कर दिया फिर minus क्या कितना हो गया 2 क्या 2 बड़ा है 1 से तो देखेगा 2 प्रिंट हो गया फिर minus कर दे कितना हो गया 1 1 बड़ा है 1 से, बड़ा नहीं है, लेकिन 1 बराबर है 1 के, क्योंकि यहाँ दोनों operator लगए हुए, greater and equal, इन में से एक ही operator एक समय में एक काम करते, दोनों एक साथ कभी नहीं काम करते, अगर greater नहीं है, equal तो है, तो C की value क्या print होगी, 1 होगी, फिर उसने यहाँ पर minus किया, तो क R की value में एक add कर देगा, यानि कि अब हमारी entry अब outer loop के अंदर हो जागी, अब तक तो inner loop चला था, तो R की value कहां से चली थी, 1 से चली, तो R में जिसे इसने प्लस किया, तो यहाँ पर क्या होगी, प्लस होने पर 2 हो चुका, 2 होने के बाद वो next line में आगी, यहाँ पर print हो next line फिर उसने उपर जाके outer loop में गया, outer loop में ही अब है, उसने अब यहाँ पर check किया, क्या R की value कितनी होगी, यहाँ पर 2, 2 सोटाए 5 से, okay, C नीचे कितनी हो चुका था, 0, तो यह जो 5 होगा, again assign हो जाएगा C के अंदर, C केंदर जैसे 5 असाइन हो चुका, तो हमारी C की value क्या ह होगी, 5 होगी, उसके बाद उसने क्या करा, यहाँ पर check करा, 5 greater than 1, या 5 greater than 1, क्या प्रिंट हो जाएगा, हमारा C की value 5 निकिएगा, इस line में 5 आगे, फिर इसी तरह 4, फिर इसी तरह 3, इसी तरह 2, इसी तरह से 1, फिर इसी तरह से 1, फिर इसी तरह से 1 time ऐसा होगा, कि C की value 0, यहाँ पर check करेगा, वो exit हो जाएगा, इस block से, फिर R की value again plus हो जाएगी, तो R की value plus होने पर कितना हो गया, 3 हो चुका है, अब उसने उपर गया, क्या 3 बड़ा है, 5, 3 छोटा है, तो दुबार C की value क्या हो जाएगी, 5 हो जाएगी, और 5 से लगा के कहां तक चलेगी, प्रिं पांस लगा के यह तक आचुका है, फिर R में plus करेगा, R में plus होने के बाद में, फिर वो next line में entry कर लेगा, हर बार यान कि जितनी बार भी outer loop होगा, outer loop के अंदर entry होने पर क्या होगा, कि वो R में increment करके चलेगा, और वो next line में भी entry करता रहेगा, ठीक है, next line में, फिर हमारी य बात नहीं काम करते, यह relations operator में केवल एक ही काम कर रहा है, फिलाल, 5 बराबर है, 5 के, yes, तो यहाँ पर C की value again क्या होगी, 5 होगी, 5 से लगा के 1 तक चलेगा, तो यहाँ पी देखेगा, 5, 4, 3, 2, फिर R की value में plus हो गया, कितना होगी, 6 हो गया, उसके बाद यहाँ पर उस next line मे आ चुका है, अब यहाँ पर देखेगा, R की value हमारे नीचे 6 हो चुकी, 6 less than 5, no, condition false होगी, 6 बराबर है, 5 के, नहीं, यहाँ पर condition आपकी false हो चुकी है, तो देखेगा, यहाँ पर इस, अब यह outer loop की भी condition false होगी, तो इस से exit हो गया, तो यह देखेगा, इस तरह से यह आपका यह यहाँ कि नासेड लूप काम करता है, और इससे पहले lecture में भी आपको दो lecture pattern के में पढ़ा चुका हो, आप उनको देख सकते हैं, patterns में मिल जाएगा आपको, pattern 1 और pattern 2 के नाम से मिल जाएगा, ओके, अब इसके बार, अब हमें जो पोर्ट चाहिए, वो क्या चाहिए, वाल 4 4 4 4 4 3 3 3 3 3 2 2 2 2 2 1 1 1 1 1, तो अगर देखा जाए, अब यह हमारे column row print हो रहा है, पहले तो column print हो रहे हैं, अब हमें row print करके चलना है, तो इसके लिए कुछ निकरना है, छुटो सा changing आएगा, आप देखेगा, यहाँ पे जहाँ R की value, आब यहाँ देखेगा, C की value कितनी है, आ तो आपको एक थोड़ा से चंजिंग करना पड़ेगा आर की वेल्यू जो है वह कहां से चला है वह चलो मैं अगली अगला ही कोर्ट तेयार कर देता हूं उसके लिए जिसे की कन्फिजन नो आपको एक्जाम्पल एक श्यांदर आरकी इसान ख़ना इससे लोड़ा कांड़ा एक उसके की मैं कहरें से ले लेता हूं तो फाहिब से ले लेता हूं उसके बाद में क्या कर ओंगा यहां इस फिल गला खेए आं इसस औरो गलात हो गया घ्र एक एकटवर की एकषिए लैं तो to one r मेरा पन तक आना चाहिए उसके बाद मैं क्या कर दो हूं यहाँ पर सी की वैलू मैं कहां से चला दो हूं पास से वन से भी चला सकते हैं कोई दिख कर नहीं है और यहाँ पर मैंने क्या करा वाइल किसे करना चाहिए यहाँ पर सम D, यहाँ पर हमिन रिंट कर देड़ वह आ उसके बाद यहाँ पर का कर देगे जहाहिए असके बाद रिंट के से काम कर रहा है इसको समझाता हूं यह कोड हम पहले हम इसको एक बार compile कर लेते हैं कोई एरर तो नहीं है code में जी सी एक्जम्पल टू डॉट सी ओके वही गड़बड दुबारा एफ चुटा हुआ है मेरा यहां पर तो मैं एफ लगा देता हूं यहां पर यह थोड़ा उसको डाल में किसे है चला हार की वैल्लू क्या इसलेशिंपर गे आपने 15 किया उसने चेकरा प्षाइब क्या रवाइटर देपाइब यह तो सी कि वह यहां से चली 5 से से दूट फैसे चला है रोट ऐसे हायले के बाद में हमकि यहां पर अधरपर हचा वी वह न ही है तो तो फिर R प्रिंट हो जाएगा, R में तो अभी modify हुआ ही नहीं, R में तो अभी 5 ही है, तो again देखेगा 5 प्रिंट हो गया, फिर यहां सुझने C में से minus किया, तो कितना हो गया, 3 हो गया, 3 greater than 1, फिर R की value है original क्या print होगी, 5 हो गया, अभी तो R में modify हो गया, फिर इसने इसमें से minus किया, तो C की value कितनी होगी, 2 होगी, 2 greater than 1, यह आर की value फिर क्या print हो जागी है, फिर उसने इसमें से C में से minus कितनी हो गया, 1, 1 बराभर 1 कि, तो R की value दुबार क्या print होगी, 5 होगी, फिर उसने minus किया, 1 के बाद यहां पर कितनी हो जाएगा, 0, 0 बड़ा है 1 से, ही condition false हो चु तो वो इससे exit हो जाएगा, उसके बाद इस R में से minus करेगा, R कहां से चला था 5 से, अब यहां R में से minus करोगे, तो R की value हो जाएगी 4, उसके बाद वो print up क्या करेगा, उससे next line में entry करा देगा, यहां हमाँ outer loop के अंदर हैं, अभी तक तो हम inner loop के अंदर थे, inner loops हम exit हो चुके है अब यहां पर जैसे R next line में आया, तो R की value आपकी कितनी होगी, 5, 4 हो चुकी है, अब यहां पर गया, 4 greater than 1, या originally 1, यानि के condition यहां पर true है, 4 बड़ा है, 1 से, उसके बाद C कहां से चला, C के अंदर दुबारा value input कहां से होगी, 1 से होगी, उसके बाद, यहां पर क्या चक्रा यहां पर चक्रा की, 5 greater than 1, या greater than 1 है, R नीचे की, R अभी अब कितना हो चुका था, 4, तो originally देखी कितना हो गया, 4 print हो गया, फिर उसमें अगे NC में सा minus करा, कितना हो गया, 4, 4 greater than 1, या, तो R अभी हमारा 4 है, तो 4 print हो जाएगा, फिर उसमें माइनस किया, 3, 3 greater than 1, तो R कितना 4 यह, तो यहां के 5 से लगा के, एक तक हमारा यह 4, 4 print हो जाएगा, एक condition आने पर C, 0 बजगा है, 0 बढ़ाया वन से नहीं, condition यहां पर false हो चुकी है, उसमें फिर R की value कितना ही, 4 थी, 4 में से यहां पर इसमें एक minus किया, decrease किया, तो हमारी 4 से कितना हो गया value, 3 हो चुका है, 3 greater than 1, 3 greater than 1 है, तो C and A again initialization 5, and then condition check, 5 greater than 1, तो R की value आपकी कितनी हो चुकी थी, 3 देखेगा, 3 print हो रहा है, 3, 3, 3, फिर इसी तरह से 2, 2, 2, इस तरह से 1, 1, 2, तो इस तरह से हम Y loop से nested loop के थूप, pattern को तयार कर सकते हैं, ओके, तो आप अगर यह दिए, आप सुरु से pattern को समझना च चाते हैं, तो आप मेरा 1st lecture, 2nd lecture देख सकते हैं, उसके बाद आपको यह भी समझ में आ जाएगा, मैंने उसके अंदर और अच्छे से deeply बताया, और अच्छे से बता रख है, तो आपको 1st lecture देखेगा, यह दि आपको और अच्छे से pattern clear करना है, उसमें 1st और 2nd में और अच् आपको यहोग बता करना है, यह देखेगे जैण करते हो, जो म कौ घजने ख।